हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। तो आज मैं यहाँ पर आपको बताने वाली हूँ चैप्टर सिक्स का केमिस्ट्री का पूरा A to Z full solution, यानी कि यहाँ पर हम चैप्टर सिक्स के सारे ऑब्जेक्टिव, महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव तो देखेंगे ही, साथ ही सभी प्रश्नों के उत्तर भी देखेंगे। तो आपको वीडियो को पूरे अंत तक देखना है और चैनल पर नए हो तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए। इसके पहले हम चैप्टर थ्री तक के पूरे कंप्लीट सॉल्यूशन देख चुके हैं, जहाँ पर मैंने आपको सभी वस्तुनिष्ठ प्रश्न और साथ ही सभी प्रश्नों के उत्तर भी बता दिए हैं। तो यहाँ पर पूरा चैप्टर सिक्स हम शुरू करते हैं। यहाँ पर जो पहला प्रश्न है वो देख लेते हैं। यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, ये प्रश्नों को हम सॉल्व करते हुए चलते हैं। तो पहले प्रश्न में है, किसी तंत्र को बंद तंत्र कहा जाता है यदि वह परिवेश के साथ विनिमय करता है। तो यहाँ पर तंत्र के जो प्रकार होते हैं वो अलग-अलग होते हैं। बंद तंत्र होता है, खुला तंत्र होता है, निकाय तंत्र, अलग-अलग प्रकार के होते हैं। तो उसमें से हम बंद तंत्र कब कहेंगे? जब वो परिवेश के साथ विनिमय करता है। यदि वह परिवेश के साथ विनिमय करता है तो किसका, किस प्रकार से होगा? जैसे कि ऑप्शन है द्रव्य ऊर्जा का दोनों का विनिमय करता है, या केवल द्रव्य ऊर्जा में से दोनों का नहीं, सिर्फ ऊर्जा का करता है, या द्रव्य का नहीं केवल ऊर्जा का। इसका सही उत्तर है आंसर सी नंबर का। वो क्या करता है, केवल ऊर्जा का विनिमय करता है, यानी कि द्रव्य का नहीं करता। तो सही उत्तर आपका सी नंबर का हो जाएगा। उसके बाद देख लेते हैं प्रश्न क्रमांक दो यहाँ पर आपको दिया गया है, निम्न में से कौन सा एंथैल्पी परिवर्तन सदैव ऋणात्मक होता है? ये आपका प्रश्न है। इनमें से ऑप्शन कोई भी नहीं है। आंसर इसका सही आंसर मैं बता देती हूँ आपको, दहन की एंथैल्पी जो है वो ऋणात्मक क्या करती है, सदैव ऋणात्मक जो एंथैल्पी है उसको परिवर्तित करती है। जब आप दहन एंथैल्पी निकालते हो मान तो हमेशा क्या आता है, वो ऋणात्मक प्रदर्शित होती है। तो इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं है। या हो सकता है यहाँ पर गहन की जगह पे आप दहन लिख दे तो वो दहन टाइप कर सकते हैं, यहाँ पर हो सकता है मिसप्रिंट हो गया हो तो यहाँ पर दहन आना चाहिए। सही उत्तर वैसे इसका दहन एंथैल्पी ही होगा। उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको पूछा गया एक बम कैलोरीमीटर द्वारा किन इनमें से किन का मापन किया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, जो बम कैलोरीमीटर है इसमें कैलोरी और ताप का मान जो है वो मापा जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा यहाँ पे क्यू वी, यानी कि डी नंबर का आपका सही उत्तर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देख लेते हैं अगला प्रश्न है, ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम के अनुसार क्या होता है। बहुत सरल है ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम। इस नियम के आधार पर आपको बताना है क्या इनमें से ऑप्शन जो है कौन से सही है। तो यहाँ पर इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, ए नंबर का del E is equal to होता है क्यू प्लस डब्ल्यू। तो यहाँ पर ये आपको ऊष्मा और कार्य के अनुसार बताया जाता है, तो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम होता है। ये आपका सही ऑप्शन हो गया ए नंबर का। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, यदि गैसीय अभिक्रिया में अभिकारकों और उत्पादकों के मोलों की संख्या समान हो तो इनमें से कौन सा जो समीकरण है वो बिल्कुल सही होगा, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन को ध्यान से नोट करना है। तो ये देखिए इस प्रकार से आपको ऑप्शन दिए, यहाँ पर del H is equal to del E है, यहाँ पर डेल एच जो है वो बड़ा हुआ है डेल ई से, डेल एच यहाँ पर कम है डेल ई से, और यहाँ पर दोनों इसके इक्वल है जीरो के, बट दोनों इक्वल जीरो के नहीं होते हैं, ये कभी होते नहीं कंडीशन। और सही कंडीशन हमारी ए नंबर की, जहाँ पर क्या होते हैं डेल एच जो प्रक्रम होता है वो डेल ई के बराबर होता है। तो सही उत्तर कौन सा हो गया आपका ए नंबर का।
तो ये तो हो गए हमारे सारे पाँचों ऑब्जेक्टिव। अब पाँच अंक वाले प्रश्नों के उत्तर शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आपको क्वेश्चन इस प्रकार से दिए गए। यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसमें मुझे डाउट है, तो यहाँ पर डेल यू होना चाहिए, तो जो डेल यू रहता है उसके आधार पर आपको डेल एस का मान निकालें, वो भी किसके लिए, किसी विलगित निकाय के लिए। अभी हमने देखे ना यहाँ पर तंत्र, वो वैसे ही तो विलगित निकाय के लिए आपको यहाँ पर पूछा गया है। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देख लेते हैं किस प्रकार से आप इसको हल करोगे। तो यहाँ पर मैं आपको डेल यू का बता देती हूँ, यहाँ पर जो सही करेक्ट में होना चाहिए। उसके बाद बाकी के भी सारे प्रश्नों के उत्तर हम इसी वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो को अंत तक देखें, फटाफट वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को जल्दी से शेयर कर दीजिए ताकि आपके जो दोस्त हैं उनकी भी हेल्प हो सके। तो पूरा सॉल्यूशन देख लेते हैं फटाफट क्वेश्चंस का। तो जो एक्चुअली में क्वेश्चन होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, del U is equal to zero है, यहाँ पर डेल आपको करेक्ट करना है, तो यदि वो जीरो है इसके लिए डेल एस का मान क्या होगा। तो बुक में भी आप मैच करोगे तो आपको डेल यू ही दिखेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है एंट्रोपी के लिए हम बता रहे हैं। और साथ ही हमने देख लिया दहन जो होता है वहाँ पर दहन के लिए जो एंथैल्पी होती है वो हमेशा कैसी होती है, ऋणात्मक। तो यहाँ पर एंट्रोपी विलगित निकाय के लिए बता रहे हैं, विलगित तंत्र के लिए। तो शुरू करते हैं हम यहाँ से इसका सॉल्यूशन कैसे करेंगे। तो एक विलगित तंत्र की एंट्रोपी सदैव कैसी होती है, धनात्मक होती है, यानी कि डेल एस कैसा होगा, ग्रेटर देन जीरो। यदि धनात्मक है तो ये प्रक्रम बनता है, क्योंकि जो डेल यू है वो किसके इक्वल है, यू के, कि अर्थात ऊर्जा कारक अभिक्रिया के लिए कोई महत्व नहीं रखता है, ये आपको बताना है। स्वतः परिवर्तित के लिए यहाँ पर डेल एस करना है आपको, डेल एस यहाँ पर जो ये दिख रहा है उसको डेल एस उधार लेंगे, वो कैसा होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए, क्यों, क्योंकि हम जो एंट्रोपी है वो धनात्मक है तो पॉजिटिव होंगे। यहाँ पर हमने जैसा ग्रेटर देन जीरो बताया तो धनात्मक होना चाहिए। तो ये आपको इतना लिख देना है। आ, इसके लिए यदि एग्जाम्पल की बात करें तो एग्जाम्पल के थ्रू इसको समझ लेते हैं। तो यहाँ से आप एग्जाम्पल लिख सकते हैं। यदि दो गैसें अलग अलग रखी गई है और तंत्र को पूर्णतः उसके परिवेश में विलगित किया गया है, हमने दो गैसें ले ली पर वो अलग अलग रखी हुई है और परिवेश में क्या करा उनको मिक्सअप किया हुआ है, तो मिलाने पर जो डेल एस होगा वो कैसा होगा, पॉजिटिव होता है। और तंत्र में अनियमितता ज़्यादा होती है, मतलब वो एकदम पूरी तरीके से नहीं, आधा मिक्सचर हुआ रहता है। और जो पूरा बता बात करें तो दोनों को परिवेश कैसे रहते हैं, अलग अलग रखे रहते हैं। तो ये उदाहरण से भी आप इसको समझ सकते हैं। सबसे पहले आपको del U equal to zero है तो डेल एस का मान क्या होगा, ये ज्ञात करने के लिए क्वेश्चन था। उसके बाद इसके आगे का सॉल्यूशन देख लेते हैं, अगले क्वेश्चन का आंसर। तो अब जो अगला क्वेश्चन है वो है आपका विस्तीर्ण और गहन गुण। यहाँ पर आपको बताने के लिए कहा गया है। इसको मैं आपको दो तरीके से सॉल्व करना बताऊंगी, दो तरीके से आप इसका उत्तर लिख सकते हैं, वो भी कैसे वो भी बताऊंगी। शॉर्ट में भी इसको चाहे तो लिख सकते हैं, पर ये आपको पाँच अंक में पूछा गया तो इसको आपको अच्छे से लिखना है। सारे क्वेश्चन पाँच पाँच अंक के हैं। तो कैसे सॉल्व करेंगे, सबसे पहले विस्तीर्ण और गहन गुणों के लिए क्या करना होगा, विस्तीर्ण गुण की परिभाषा देख लेते हैं। तो क्या होता है गुण, जिसका मान निकाय में उपस्थित द्रव्य की मात्रा, आमाप या साइज पर निर्भर करता है। जैसे कि एग्जाम्पल ले लें हम, यानी कि हमें मात्रा देख के पता चलता है, द्रव्यमान की बात करें बाहर की, आयतन ले ले तो ये हम सब क्या पता करते हैं उनके द्रव्य की मात्रा। यदि हमने कोई बर्तन ले लिया, उसमें हमने द्रव्य डाला, पानी डाला, तो हम आयतन पता लगा सकते हो कितनी जगह घेर रहा है। फिर उसकी आंतरिक ऊर्जा हो गई, एंथैल्पी हो गई, ऊष्माधारिता आदि विस्तीर्ण गुण है। तो विस्तीर्ण गुणों के एग्जाम्पल बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इनको तैयार रखें।
अब बात करते हैं गहन गुण की। तो गहन गुण क्या होते हैं? वे गुण जो निकाय में उपस्थित द्रव्य की मात्रा, आकार या साइज पर निर्भर नहीं करते, मतलब यहाँ पर साइज का कोई लेन देन नहीं है। जैसे कि अभी बाहर में रहता हम इतना किलो वजन लेते हैं, कुछ भी हम देख के साइज बता सकते हैं, पर यहाँ पर साइज का कोई निर्णय नहीं है। जैसे कि क्या ताप, ताप में तो हमें साइज पता नहीं होता, ताप है ना टेम्परेचर, वो तो हमें ऑटोमेटिकली पता चल जाता है। दाब ये भी प्रेशर में भी कुछ नहीं होता है। ये सभी क्या है, गहन गुण है। तो यहाँ पर मोलर गुण यहाँ पर जो बताया गया है सी एम एम किसी निकाय के एक मोल के गुण के मान के तुल्य होता है। यदि हमने द्रव्य की मात्रा एन ले ले तो यहाँ पर फॉर्मूला क्या होता है, X M is equal to X upon N. ये आपको फॉर्मूला याद रखना है, जो द्रव्य की मात्रा से कैसा स्वतंत्र। अन्य उदाहरण के लिए आप मोलर आयतन भी ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए वो मोलर आयतन है उसको वी एम से दर्शाते हैं यहाँ पर इस प्रकार से, और उस जो मोलर ऊष्माधारिता उसको इस प्रकार से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं विस्तीर्ण और गहन गुण। चाहे तो इसका चित्र बना सकते हैं, यहाँ पर आयतन और ताप के लिए किस प्रकार से गैस में दो अलग अलग विभिन्न प्रकार से बताया गया। इसके बाद एक और जो दूसरे तरीके से मैं बता देती हूँ, आप इसको शॉर्ट में और लिखना चाहते हैं तो पाँच अंक में दिया गया तो पूरा लिख सकते हैं। तो यहाँ पहली परिभाषा जो हो जाएगी, निकाय के वे समस्त गुण जो निकाय में उपस्थित पदार्थ की मात्रा पर निर्भर करते हैं विस्तीर्ण या मात्रात्मक गुण भी इन्हें कहा जाता है। ये भी आपको याद रखना। उदाहरण चाहे तो द्रव्यमान, आयतन, ऊष्माधारिता, एंट्रोपी और मुक्त ऊर्जा लिख सकते हैं। फिर इसी प्रकार से बात करें इंटेंसिव प्रॉपर्टीज यानी कि किसकी गहन गुण, इसका दूसरा नाम है विशिष्ट गुण की। तो किसी तंत्र या निकाय के वे गुण जो तंत्र में उपस्थित पदार्थ की मात्रा पर निर्भर नहीं करते बल्कि उसकी प्रकृति पर निर्भर करते हैं, कौन से गुण कहलाते हैं? गहन, या इसको कहा जाता है विशिष्ट गुण। तो जैसे कि मैंने बताया ताप हो गया, दाब, पृष्ठ तनाव, घनत्व, मोलर, विशिष्ट ऊष्मा आदि, ये सभी आपको लिख लेना। तो ये दोनों परिभाषा हो जाएगी। उसके बाद अगला प्रश्न देख लेते हैं क्या दिया गया है। यहाँ पर आपको अगले प्रश्न में बताया गया है, यहाँ पर अगले प्रश्न में आपको ऊष्मागतिकी का शून्यवा नियम या शून्य नियम क्या होता है ये आपको बताना है। तो हम शून्यवा नियम देखने वाले हैं, ऊष्मागतिकी का शून्य नियम क्या होता है, यानी कि जीरोथ लॉ ऑफ जो है थर्मोडायनेमिक्स का। यहाँ पर आपको पढ़ना है, सिर्फ आपको इतना ही पढ़ना है, जीरोथ लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का। तो ये क्या होता है देख लेते हैं सबसे पहले। तो ऊष्मागतिकी का जो शून्यवा नियम होता है इसके अनुसार यदि दो निकाय एक तीसरे निकाय के साथ अलग-अलग तापीय साम्य है, मतलब जो अलग-अलग टेम्परेचर उसके अनुसार, तो वे एक दूसरे के साथ भी कैसे होंगे, तापीय साम्य में होंगे। लेकिन हमने यदि माने, हम इसके अनुसार यदि सपोज करें तो यदि एक निकाय हम ए ले लें और एक निकाय सी, परस्पर कैसे तापीय साम्य है, और हमने जो निकाय लिया है बी और निकाय सी परस्पर तापीय साम्य, मतलब दो यदि है तो वो जो तीसरा है वो भी उसी के साथ तापीय साम्य होगा। तो निकाय ए और बी भी कैसे होंगे, परस्पर तापीय साम्य होंगे। जैसे हम मैथमेटिकल में करते हैं तीन तीन भुजाओं वाले क्वेश्चंस को, वैसे इसके अनुसार आप इसको समझ सकते हैं। इसका चित्र देख सकते हैं आप, जीरो जो यहाँ पर बताया गया ए और बी आपको यहाँ पर दिख रहे हैं निकाय, उसके अनुसार सी निकाय भी दिख रहा है। तो यदि ये दोनों है तो यहाँ पर जो ए और बी होंगे वो दोनों भी कैसे होंगे, तापीय साम्य में होंगे। चाहे तो इसकी पूरी डिटेलिंग भी आप लिख सकते हैं। शून्यवा नियम यहाँ से आपको कैसे सिद्ध करना होगा पूरा लिखना पड़ेगा आपको नियम, क्योंकि इसमें पूरा बताया गया। जैसे उसमें चालक की बात करें, पृथकृत है, ए निकाय बी किसी से संपर्क में है इस प्रकार से, तो परस्पर यदि संपर्क में है तो ए और बी भी परस्पर कैसे हो जाएंगे, तापीय साम्य में हो जाएंगे।
तो उनके बीच में रुद्धोष्म दीवार को हटाकर यदि ऊष्मीय चालक दीवार लगाते हैं तो प्रयोग द्वारा ज्ञात होता है कि निकाय ए और बी कैसे है, परस्पर आपस में यहाँ पर ऊष्मागतिकी की अवस्था में भी कोई परिवर्तन नहीं होता। तो यहाँ से जो ऊष्मागतिकी का शून्य नियम है वो क्या होता है, सिद्ध होता है। तो आपको सिर्फ इतना क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है, ये आपका पूरा सॉल्यूशन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो ये ऊष्मागतिकी का शून्यवा नियम हो गया। इसके बाद हम देख लेते हैं जो अगला प्रश्न है उसका सॉल्यूशन। यहाँ पर अगले प्रश्न में आपको क्या पूछा गया है, जो उष्मा उदासीनीकरण उष्मा है उसके बारे में बताना है। तो जो उदासीनीकरण की एंथैल्पी होती है इसी के द्वारा आप उदासीनीकरण उष्मा को समझ सकते हैं, वो भी हम देख लेंगे कैसे करेंगे। तो सबसे पहले आपको उदासीनीकरण की एंथैल्पी को पता लगाना है। तो कैसे होता है, निश्चित ताप पर जब तनु विलयन में किसी अम्ल के एक ग्राम हम जो लेते हैं तुल्यांक, उसके अनुसार यदि हमने क्या ले लिया किसी क्षार के एक ग्राम तुल्यांक से क्रिया कराने पर जो एंथैल्पी में परिवर्तन होता है उसे उदासीनीकरण की एंथैल्पी कहते हैं। तो इसके आगे आपको क्या लिखना है, दोनों हमें क्षार और वो है एक एक ग्राम लेना है यहाँ पर इस प्रकार से। तो ये जो अभिक्रिया दी गई है आपको इस प्रकार से सॉल्व करना है ताकि क्या हो, इसमें जो क्रिया होती है जैसे कि हमने यहाँ पर ले लिया एच सी एल और एन ए ओ एच, तो यहाँ पर एन ए ओ एच को से एन ए किससे समीकरण बना लेगा सी एल से, तो एन ए सी एल बन जाएगा। उसी प्रकार से यहाँ पर एच है और ओ एच, एच और ओ एच दोनों आपस में मिलकर क्या बना लेंगे एच टू ओ, क्योंकि ओ एच पे माइनस और एच पे प्लस, तो ये मिलकर बना लेंगे एच टू ओ। तो यहाँ पर वही समीकरण बन गया। और यहाँ पर साथ ही हमने किसका मान रख दिया है, डेल एच का मान यहाँ पर हमने तीन सौ पंद्रह रखा है। तो इस अभिक्रिया से ज्ञात होता है कि 25 डिग्री जो हमें दिया गया है उस आधार पर यदि हम एक ग्राम अम्ल और एक ग्राम क्षार की अभिक्रिया कराएं तो हमें 315 किलो जूल प्रति मोल ऊर्जा उत्सर्जित होती है। तो ये जो डेल एच है यहाँ पर जो ऊर्जा उत्सर्जित हो रही है वो 315 हो रही है। उसके बाद में यहाँ पर आपको इस प्रकार से लिख देना है। उसके बाद यहाँ पर अन्य उदाहरण भी आप लिख सकते हैं क्योंकि एग्जाम्पल के थ्रू ज़्यादा जल्दी समझ में क्लियर होता है। तो हमने यहाँ पर क्या ले लिया, हाइड्रोजन नाइट्राइड को लिया है यानी एच एन ओ थ्री और सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी एन ए एच को लिया। तो एन ए की क्रिया किससे हो जाएगी, एन ओ थ्री यानी एन ए एन ओ थ्री बन जाएगा। फिर से एच और ओ एच बचा तो ये दोनों मिलकर एच टू बना लेंगे। अब कितनी हो रही है यहाँ पर, जो डेल एच का मान है वो है फिफ्टी सेवन पॉइंट टू, यहाँ पर अलग अलग हो रही है तो ये इस प्रकार से हो जाएंगे। दूसरा हमने यहाँ पर ले लिया है के ओ एच यानी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड और यहाँ पे फिर से एच सी एल, तो के सी एल बन जाएगा यानी पोटेशियम क्लोराइड के सी एल बन गया और ओ एच और एच फिर से मिला के एच टू ओ बन जाएंगे। यहाँ पर नेगेटिव में आ रही है, यहाँ पर भी आपको नेगेटिव में दी गई डेल एच के मान, तो दोनों नेगेटिव में हो जाएंगे। उसके बाद लिथियम हाइड्रोक्साइड का भी समीकरण इसी प्रकार से बना लेना, सेम कंडीशन में एच और ओ एच मिलकर एच टू और L I C L lithium chloride बना लेंगे। तो यहाँ से क्या निकाल सकते हैं आप, इसी प्रकार अम्ल और क्षार के दुर्बल होने पर उदासीनीकरण ऊष्मा का मान प्रबल अम्ल और प्रबल क्षार के उदासीनीकरण की ऊष्मा से सदैव कम होता है। चाहे तो ये आप एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं, तो ये आपको पूरा लिख लेना उदासीनीकरण ऊष्मा के लिए। उसके बाद अगले प्रश्न का हल देख लेते हैं। तो अगले प्रश्न में आपको यहाँ पर पूछा गया है, परिभाषा पूछी गई, एक तो परिवेश की हो गई, उसके बाद में यहाँ पर निकाय, फिर खुला निकाय, बंद निकाय और आंतरिक ऊर्जा, ये सभी हम देख लेंगे परिभाषा। सबसे पहले हम यहाँ पर निकाय और परिवेश की परिभाषा देख लेते हैं। तो क्या होता है परिवेश? परिवेश होता है ऊष्मागतिकी में निकाय का अर्थ ब्रह्मांड के उस भाग से जिस पर प्रेक्षण किए जाते हैं, और इसका जो शेष भाग है वो क्या कहलाता है, परिवेश। इसको नाम परिवेश दिया जाता है। तो परिवेश का आपको पूरा लिख देना है।
परिवेश में निकाय को छोड़कर सब कुछ सम्मिलित है और निकाय और परिवेश दोनों से मिलकर ही क्या बनता है? ब्रह्मांड। तो निकाय धन परिवेश मिलकर क्या बन गया? ब्रह्मांड। बहुत सीधे आसान शब्दों में। तो यहाँ पर निकाय की देख लेते हैं, निकाय किसे कहा जाता है? निकाय से अतिरिक्त संपूर्ण ब्रह्मांड निकाय में होने वाले परिवर्तन से प्रभावित नहीं होता है। और यहाँ जो अंतरक्रिया होती है, इसको आधार पे आप समझ सकते हैं। यहाँ पर आपको उदाहरण के लिए भी दिए गए ताकि आप यहाँ से परिवेश और निकाय को आसानी से समझ सके, वो भी हम देखेंगे। तो यहाँ पर आपको परिभाषा छोटी छोटी दो दो तीन तीन लाइनों में लिखना है, क्योंकि आप आपको मैक्सिमम पाँच परिभाषा पूछी गई है। तो ये आप लिख देंगे निकाय और परिवेश की। अब निकाय के प्रकार होते हैं, तो सबसे पहले आपको यहाँ पर बंद निकाय पूछा गया, तो बंद निकाय देख लेते हैं। बंद निकाय में निकाय और परिवेश के मध्य कैसा होता है? द्रव्य का विनिमय संभव नहीं है, परंतु क्या हो सकता है? ऊर्जा का विनिमय हो सकता है। जैसे कि यहाँ पर देख लेते हैं, अभिकारक बंद बीकर में लिए जाए तो यहाँ से बंद निकाय यानी क्लोज्ड सिस्टम जो है वो फॉलोअप हो जाता है। इसी के बाद आपको खुला निकाय भी दिया गया, तो क्या होता है? खुले निकाय में ऊर्जा और द्रव्य दोनों का निकाय एवं परिवेश के मध्य विनिमय यानी एक्सचेंज हो सकता है। उदाहरण के लिए ले तो अभिकारक एक खुले बीकर में लिया जाए, खुले बीकर में लिया जाए तो खुला निकाय, बंद बीकर में लिया जाए तो बंद निकाय, दोनों हो गए। उसके बाद यहाँ पर आपको देख लेते हैं आंतरिक ऊर्जा दी गई है, तो चाहे तो आप इनको चित्रों से भी समझ सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं परिवेश की बता रही हूँ तो निकाय हो गया, ऊष्मा ऊर्जा दोनों का परिमेय किस प्रकार होता है यहाँ पर परिवेश के आधार पर आपको देख लेना, द्रव्य ऊर्जा दोनों का ये आप देख सकते हैं। चित्र के अनुसार इनको समझने में आपको आसानी होगी। आंतरिक ऊर्जा देख लेते हैं किस प्रकार से आपको आंतरिक ऊर्जा को परिभाषित करना है। तो एक अवस्था फलन होती है आंतरिक ऊर्जा। तो हम यहाँ पर बात करते हैं रासायनिक ऊर्जा की। तो यह जो ऊर्जा होती है रासायनिक ऊर्जा क्या होती है, ये निकाय की ऊर्जा का प्रतिनिधित्व करती है। साथ ही ऊर्जा रासायनिक, वैद्युत, यांत्रिक ऊर्जा हो सकती है। इन सब का योग ही निकाय की ऊर्जा होती है। ऊष्मागतिकी में से क्या कहा जाता है? आंतरिक ऊर्जा कहा जाता है। तो यहाँ पर यह परिवर्तित हो सकती है, जैसे कि हम बात करें ऊष्मा का निकाय में प्रवेश या निकास होता हो, निकाय पर या निकाय द्वारा किया गया कार्य हो, और निकाय में द्रव्य का प्रवेश या निकास होता हो, तो यहाँ पर आंतरिक ऊर्जा को इस प्रकार से परिभाषित किया जा सकता है। अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर आपको दिया गया है ऊष्माक्षेपी और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया किसे कहते हैं, उनको समझाना है, साथ ही उदाहरण देकर बताना है डेल एच को किस प्रकार लिखोगे, तो ये भी देख लेंगे हम। आ, तो सबसे पहले ऊष्माक्षेपी, ऊष्माक्षेपी यहाँ पर आपको दिए गए, तो वह अभिक्रिया होती है जिनसे क्या होता है, ऊर्जा उत्सर्जित या ऊष्मा उत्सर्जित होती है, ऊष्माक्षेपी कहलाती है। जिनसे उत्सर्जित होंगी वो ऊष्माक्षेपी और जिनमें अवशोषित होंगी वो ऊष्मा शोषी। तो ये अलग अलग होगी। इनसे उत्पादों की कुल ऊष्मा अभिकारकों की कुल ऊष्मा से कैसी होती है, यहाँ पर आपको बताया गया कम होती है। तो एच पी जो है वो कम होती है किससे, एच आर से, तो ये आपको लिख देना है। तो इस प्रकार से आपको अभिक्रिया को बना लेना है। यहाँ पर जो आपको दिया गया है समीकरण उस आधार पे जो इक्वेशन बनेगी वो आपकी टू एन एस थ्री और यहाँ पर डेल एच का मान हो जाएगा बयानवे दशमलव तीन आठ किलो जूल प्रति मोल। उसी प्रकार से बात करें कार्बन प्लस ऑक्सीजन यानी सी प्लस ओ टू की यहाँ पर बात करें तो सी ओ टू मिलकर बनती है, इसके लिए भी डेल एच का मान भिन्न हो जाएगा। और आधार पे आपको इसी के आधार पे दिया गया है यहाँ पर एच टू और ओ टू का एग्जाम्पल, तो तीन एग्जाम्पल आप लिख सकते हैं चाहे तो। और यहाँ पर आप बात करते हैं ऊष्मा शोषी।
तो जहाँ ऊष्मा का शोषण होता है, अवशोषण, वहाँ ऊष्मा शोषी अभिक्रिया होती है। जैसे कि इसके परिभाषा में आपको दिख रहा है, वे अभिक्रिया जिनमें ऊष्मा का अवशोषण होता है ऊष्मा शोषी कहलाती है। नाम से ही समझ में आ जाता है, शोषी। ऐसी अभिक्रियाएं में उत्पादों की कुल पूर्ण ऊष्मा अभिकारकों की कुल पूर्ण ऊष्मा से कैसी होती है, अधिक होती है। यहाँ पर यह आपको बताया गया अधिक हो सकती है या क्या हो सकती है, बराबर। तो यहाँ पर आपको अधिक में बताया गया कि जो पूर्ण ऊष्मा है उसके अनुसार। इसके एग्जाम्पल देख सकते हैं। यहाँ पर आपको दिए गए हैं कार्बन और सल्फर के, तो सी एस टू मिलके बना लेते हैं। डेल एच का मान भी इसके लिए दिया गया है eighty three point one six दिया गया है यहाँ पर आपको किलोजूल प्रति मोल। उसके प्रकार से N two plus O two तो, तो ये नाइट्रस ऑक्साइड बना लेते हैं, एन ओ बना लेते हैं। उसके बाद में H two plus I two यानी कि हाइड्रोजन ऑक्साइड बना, हाइड्रोजन आयोडाइड बना लेते हैं, तो एच आई इसका नाम दिया गया। इसके लिए भी डेल एच का मान आपको दिया गया। तो ये ऊष्मा शोषी और ऊष्मा क्षेपी के लिए आपको लिखना है। यहाँ पर आप इस प्रकार से लिख सकते हैं। उसके बाद जो अभिक्रिया की ऊष्मा उसका देख लेते हैं किस प्रकार से अभिक्रिया ऊष्मा को परिभाषित करेंगे। तो यहाँ पर जो निश्चित ताप या दाब या स्थिर आयतन पर किसी अभिक्रिया के समीकरण में प्रदर्शित अभिकारकों के समस्त मोलों के परस्पर पूर्ण रूप से अभिक्रिया करने पर जो ऊष्मा अवशोषित या उत्सर्जित होती है उसे क्या कहा जाता है, अभिक्रिया की ऊष्मा यानी हीट ऑफ रिएक्शन कहते हैं। ये आपको लिखना है। चूँकि यहाँ पर गैसीय निकाय की रासायनिक अभिक्रिया दो दिशाओं में संपन्न होती है, दशाओं में, मतलब दो कंडीशन हो सकती है। एक तो स्थिर ताप या दाब रखकर, दूसरी क्या स्थिर ताप या स्थिर आयतन, यानी कि यहाँ पर वॉल्यूम और आपको टेम्परेचर एक जैसा रखना है, नियत रखना है, और यहाँ पर सिर्फ टेम्परेचर और प्रेशर आपको जो है एक जैसा रखना है। तो ये आपको दोनों कंडीशन में अलग-अलग हो जाएगी। तो जो इन कंडीशन के आधार पे आप अभिक्रिया ऊष्मा को दर्शा सकते हो, जैसे स्थिर दाब के लिए यहाँ पर अलग से आप समीकरण पूरा बना सकते हो और एंथैल्पी अभिकारकों के लिए ये आपको बना देना है। तो ये अभिक्रिया की ऊष्मा हो जाएगी। दूसरा क्या हो जाएगा, स्थिर आयतन पर अभिक्रिया की ऊष्मा। तो जो स्थिर आयतन पर है अभिक्रिया की ऊष्मा वो इस प्रकार से आप इसको बता सकते हो। आयतन पर अभिक्रिया की ऊष्मा ये हो जाएगी। इसका मान आप उत्पादकों और अभिकारकों की आंतरिक ऊर्जा के अंतर यानी कि डेल यू के अनुसार बता सकते हो। तो इसके लिए भी आपको अभिक्रिया की ऊष्मा की इक्वेशन बनाना होगा। अब ये पूरी आपकी होगी क्योंकि ये पाँच नंबर के लिए, तो इस, इतना आपको लिखना होगा। उसके बाद चाहे तो आप यहाँ पर इसको शॉर्ट में भी लिख सकते हैं। अब दहन ऊष्मा को देख लेते हैं, यानी कि एंथैल्पी ऑफ यहाँ पर कंब्यूशन दिया गया है। तो क्या हो जाएगी यहाँ पर जो दी गई है आपको, तो यहाँ पर जो बात करें निश्चित ताप पर किसी यौगिक के एक ग्राम अणु के पूर्ण दहन पर जितना एंथैल्पी परिवर्तन होता है उसे उस यौगिक की दहन ऊष्मा कहते हैं। तो जो यहाँ पर दी गई दहन ऊष्मा ये आपको लिख लेना है। चूँकि यहाँ पर दहन ऊष्मा फिर से आपको ज़्यादा नंबर में, तो इनको आप परिभाषा तो लिखेंगे, इसकी आपको एक और परिभाषा जो अथवा करके दी गई दोनों लिखना है। और यहाँ पर जो किलो जो एग्जाम्पल दिया गया है जैसे कि मैथेन का C H four plus two O two के अनुसार, तो यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड हो गैस और एच टू होता है। डेल एच का भी मान दिया गया यहाँ पर और साथ में ही दूसरी अभिक्रिया भी सी ओ टू की दी गई है।
तो यही यहाँ पर आपको दिए गए। साथ ही आप कुछ पदार्थों की जो मानक दहन ऊष्मा उनके मान भी लिख सकते हैं। तो ये आपको दिए गए पदार्थों के नाम और साथ ही इनकी मानक दहन ऊष्मा, ये चाहे तो आप ये चार्ट भी बना सकते हैं, इससे आपका क्वेश्चन पूरी तरह कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। यहाँ पर आपको अगले प्रश्न में बताना है ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम लिखकर इसका जो गणितीय रूप है इसको भी बताना है। तो देख लेते हैं क्या होता है ये नियम। तो इस नियम में आपको एक ऑब्जेक्टिव भी अभी पूछा गया था, इसका जो आखिरी ऑब्जेक्टिव था तो ये भी नियम उसी पर आया था, तो इसको बहुत बार ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है, इसलिए इसको अभी से तैयार कर ले। तो ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम यहाँ पर इस प्रकार से होता है। इसके अनुसार क्या होता है, ये जो नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम यानी ऊर्जा को संरक्षित करने के नियम पर आधारित है। तो इस नियम को देख लेते हैं। किसी निकाय की ऊर्जा को ना तो नष्ट किया जा सकता और ना ही उत्पन्न किया जा सकता है, इसे केवल एक रूप से दूसरे रूप में क्या कर सकते हैं, रूपांतरित कर सकते हैं, मतलब चेंज कर सकते हैं। चाहे तो और इसकी एक और परिभाषा हो सकती है, ब्रह्मांड की कुल ऊर्जा निश्चित है यद्यपि इसका स्वरूप बदला जा सकता है, मतलब ये अलग अलग स्वरूपों में हमें मिलती है। ऊर्जा कोई भी हो सकती है, आंतरिक हो सकती है, बाह्य हो सकती है, अलग अलग तरीकों में। तो ये आपको लिखना है। उसके बाद यहाँ पर आप इसका गणितीय रूप देख सकते हैं, आपको बहुत सरल तरीके से इसका हल कर लेना है। सबसे पहले आप आंतरिक ऊर्जा मानेंगे, ई वन यदि माने और इसे ऊष्मा दी जाए तो क्या होगा, इसका आंतरिक ऊर्जा बढ़कर क्या हो जाएगी, जैसे हमने ऊष्मा दी, पहले से इसकी ई वन थी, ऊष्मा दी तो कुछ ना कुछ परिवर्तन होगा, ई वन प्लस क्यू हो जाएगा, मतलब कुछ तो ऊष्मा इसको मिली है पहले से, पहले कितनी इतनी नहीं रहेंगी, थोड़ा थोड़ा परिवर्तन होगा, तो ये परिवर्तन हो गया। अब यदि तंत्र पर कार्य डब्ल्यू करें हम तो इसकी आंतरिक ऊर्जा बढ़कर क्या हो गई, अब ई प्लस हमने क्या दे दिया, ई वन प्लस क्यू पहले से था, हमने इसको नाम दे दिया क्यू, तो ये क्या हो गई, यहाँ पर बढ़कर जो हमने इसकी आंतरिक ऊर्जा दे दी, इसको दूसरा नाम दे दिया ई टू, तो ई टू हो गई। ई टू में कितनी सारी तीन चीज़ें मिल गई। सबसे पहले तो हमने ऊष्मा भी दे दी उसको, ऊर्जा भी दे दी और साथ ही कार्य भी दे दिया। तो अब यहाँ से बस ई टू का जो है वो इस प्रकार से पक्षांतर कर दीजिए, E two minus E one हो गया और क्यू प्लस डब्ल्यू बचा। अब यहाँ से E two minus E one मतलब यहाँ पर ऊर्जाओं में परिवर्तन है, तो इसको हम डेली से प्रदर्शित कर सकते हैं, तो ये डेली हो गया, बस सॉल्यूशन प्रूफ हो गया। तो आंतरिक ऊर्जा किसके बराबर हो गई, तंत्र को दी गई ऊष्मा और तंत्र पर किया गया कार्य, इनके बराबर हो गई, ये आपको लिखना है, ये आपका गणितीय रूप हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे ऊष्मा गतिकी का प्रथम नियम आपको उस, उसकी सत्यता के लिए भी बोला गया है, तो आप चाहे तो ये पॉइंट को इन पर नोट कर सकते हैं, ताकि आपको रासायनिक अभिक्रिया से बताने के लिए कहा गया है, तो ये एक और तरीके से आप इसको लिख सकते हैं। जो दोनों तरीके मैं बता देती हूँ आपको, जो भी अच्छा तरीका इनमें से लगे वो तरीके का आप नोट कर सकते हैं। सरल तरीका दोनों ही है, दोनों को ही आप इस प्रकार से निकाल सकते हैं। यहाँ पर भी आपको ध्यान से देख लेना है, पूरे जो नियम दिए हैं वो भी। उसके बाद यहाँ पर आपका इस यूनिट का या इस चैप्टर का लास्ट प्रश्न है, हैस का नियम लिखकर आपको यहाँ पर सिद्ध करना है। तो हैस का नियम लिख लेते हैं, क्या होता है, जो रूसी वैज्ञानिक है उन्होंने ही प्रूव करा था, रूस के वैज्ञानिक थे जी एच हैस, तो उन्होंने 1840 में नियम प्रस्तुत किया जिसे ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम का प्रमुख प्रतिफल माना जाता है। क्या होता है इस नियम के अनुसार कि जब कोई रासायनिक परिवर्तन दो या दो से अधिक विधियों द्वारा एक या एक से अधिक पदों में किया जाए तो संपूर्ण परिवर्तन में उत्पन्न अथवा अवशोषित ऊष्मा की मात्रा कैसी होती है, समान होती है।
चाहे वह परिवर्तन किसी भी विधि द्वारा या कितने ही पदों में किया गया हो, ये दोनों में डिफरेंट है। तो यहाँ पर आप इसको चित्र बना देंगे, आपको पूरा चित्र दिया गया है इस प्रकार से एच वन दिए गए हैं, यहाँ पर डेल एच दिया गया है, ए थ्री है, ए वन है, ए टू है, ए थ्री है, इस प्रकार से दिए गए हैं। तो यहाँ पर क्यू बी ऊष्मा का मान है और पूरा चित्र में ए बी और इस प्रकार से सी और डी यहाँ पर आपको दिया गया चार, जो पूरे बॉक्स के अनुसार आपको बना लेना है। यहाँ पर निश्चित ताप और दाब पर भी आपको देख लेना है, ए पदार्थ का बी में परिवर्तन सीधे एक पद में कराते हैं तो क्या परिवर्तन होता है, ए से सीधे बी में हमने करा लिया है, यहाँ पर परिवर्तन वो भी बताया गया। तो इसको हमने ऊर्जा दो दी है वो डेल एच है, उसके आधार पर हमने ए बी सी तीनों में परिवर्तन, ए से सी में, सी से डी में और डी से बी में, ये कैसे परिवर्तन, इसको हमने की वन की टू की थ्री इस आधार पर बताया कि अलग अलग हमें प्रतिफल प्राप्त होते हैं। तो इसको इस प्रकार आप बता सकते हैं। और माध्यमिक पदों की कुल ऊष्मा क्या हो जाएगी, क्योंकि हमने अलग अलग पदार्थों की निकाली Q one Q two Q three की, तो इसके नियम अनुसार इसको हम क्या दे सकते हैं, कैपिटल क्यू। तो या इसको हम बोल सकते हैं पूरी ऊर्जा ऊष्मा का हो तो del H is equal to कितना हो जाएगा, H one plus H two plus H three पर सारे डेल एच, क्योंकि जो कुल है ए बी सी डी ऊष्मा की ऊर्जाएं बता रही है, आंतरिक ऊर्जाओं की गणना हो रही है, इससे प्रतिफल को बता रही है। तो इस प्रकार से ये सारा सॉल्यूशन हमारा चैप्टर सिक्स का यहाँ पर पूरा कंप्लीट होता है। और इसी प्रकार के सभी विषयों के सॉल्यूशन के लिए आपको सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करना है। सभी विषयों के कक्षाओं के प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन आपको इसी चैनल पर मिल जाएंगे, इसलिए सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। और सभी विषयों के सॉल्यूशन के लिए पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ग्रुप फटाफट ज्वाइन कर लें, वहाँ पर सारे विषयों के सॉल्यूशन आपको मिल जाएंगे। और तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching.